नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं Narayan sahani स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। class 12 chemistry का chapter 1 solid state यानी कि ठोस अवस्था, और इसका दो भाग हमने बता दिया है, जिसमें हम लोग सीख चुके थे क्रिस्टलीय ठोसों के बारे में और अक्रिस्टलीय ठोसों के बारे में, जिसके बारे में हमने विस्तार से प्रीवियस सेशन में वर्णन किया हुआ है। यदि आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में उसका वीडियो है, जरूर देखिए। एनसीईआरटी में जो चीज़ आपको पढ़ना है वो है क्रिस्टलीय ठोस के बारे में, तो विस्तार से अब आपको क्रिस्टलीय ठोसों के बारे में बताया जाएगा। तो आज का हमारा टॉपिक होगा क्या चीज़, तो क्रिस्टलीय ठोस का वर्गीकरण। तो क्रिस्टलीय ठोसों को कितने आधार पर वर्गीकृत किया गया है और ये कितने प्रकार होते हैं क्रिस्टलीय ठोस, उनकी क्या विशेषता होती है और उनके एग्जाम्पल क्या है, ये सारी चीज़ें जो है आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और इसे अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। यदि आपको सारी चीज़ें समझ में आती है तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। तो आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो क्या है, तो क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण। क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण, वही चीज़ हम यहाँ पे नोट करेंगे, क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण। तो क्रिस्टलीय ठोसों को दो आधार पर वर्गीकृत किया गया है, दो आधार पर। एक क्या, तो संघटक कण यानी कि अवयवी कणों के मध्य बंध के आधार पर। तो ये संघटक कण या अवयवी कण क्या होते हैं, तो हमने विस्तार से बताया हुआ है कि जिससे कोई पदार्थ मिलकर के बना होता है, जिन सूक्ष्म कणों से कोई पदार्थ मिलकर के बना होता है उसी को संघटक कण या अवयवी कण कहा जाता है। और यहाँ पे पदार्थ का जो संघटक कण होता है या अवयवी कण होता है वह परमाणु अणु या आयन होता है, परमाणु अणु या आयन। ये चीज़ हमेशा याद रखनी है, बार-बार ये चीज़ें आती रहेंगी। तो संघटक कण किसी भी पदार्थ का होता है क्या, परमाणु अणु या आयन, यानी कि कोई भी पदार्थ इन्हीं संघटक कणों से मिलकर के बना होता है। तो यहाँ पे दो आधार पर ठोसों को वर्गीकृत किया गया है। पहला किस आधार पे, तो संघटक कणों के मध्य, संघटक कणों, इसी को अवयवी कण बोला जाता है, अवयवी कणों के मध्य बंध के आधार पर। किसके आधार पर, तो बंध के आधार पर। चीजों को समझते चलना है। तो क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण हम पढ़ रहे हैं, तो क्रिस्टलीय ठोसों को दो आधार पर वर्गीकृत किया गया है। पहला क्या, तो संघटक कणों के मध्य बंध के आधार पर। बात किया जाए कि ये संघटक कण क्या होते हैं, तो किसी भी द्रव्य के परमाणु, अणु या आयन ही संघटक कण होते हैं और उनके मध्य बंध के आधार पर क्रिस्टलीय ठोसों को वर्गीकृत किया गया है। दूसरा क्या है, तो ज्यामिति के आधार पर। किसके आधार पर, ज्यामिति के आधार पर देखते चलना है, सारी चीजों को समझते चलना है, ठीक। तो एक क्या है, संघटक कणों के मध्य बंध के आधार पर क्रिस्टलीय ठोस कितने प्रकार के होते हैं और ज्यामिति के आधार पर किन किस प्रकार के ठोसों को हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि संघटक कणों के मध्य बंध के आधार पर, तो इसके आधार पर चार प्रकार के क्रिस्टलीय ठोसों के बारे में हमें पढ़ना है। चार प्रकार के क्रिस्टलीय ठोसों के बारे में पढ़ना है। पहला इसमें आ जाएगा क्या चीज, तो आणविक ठोस, आणविक ठोस, ठीक। पहला हो जाएगा आणविक ठोस, बोला जाता है इंग्लिश में मॉलिक्यूलर सॉलिड। उसके बाद से दूसरा होगा क्या चीज, तो आयनिक ठोस, आयनिक ठोस, इसको बोला जाता है इंग्लिश में वही चीज आयनिक सॉलिड। उसके बाद से तीसरा हो जाएगा सहसंयोजक, संयोजक ठोस, या इसी को बोला जाता है नेटवर्क ठोस, इंग्लिश में बोला जाता है कोवैलेंट सॉलिड या नेटवर्क सॉलिड। उसके बाद से जो चौथा होगा, चौथा जो इसमें पढ़ना है वो क्या होगा, तो है धात्विक ठोस, धात्विक ठोस, इंग्लिश में बोला जाता है मेटोलिक सॉलिड। तो यहाँ पे संघटक कणों के मध्य बंध के आधार पर ठोस कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के। पहला आणविक ठोस यानी कि मॉलिक्यूलर सॉलिड, दूसरा आयनिक ठोस यानी कि आयनिक सॉलिड, और तीसरा सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस, और चौथा धात्विक ठोस यानी कि मेटॉलिक सॉलिड। अब बात किया जाए, इस साइड में चलते हैं तो ज्यामिति के आधार पर ठोसों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है, तो ज्यामिति के आधार पर जिसके बारे में पढ़ना है उसमें सबसे पहले हमें पढ़ना है क्रिस्टल तंत्र के बारे में। क्रिस्टल तंत्र के बारे में इंग्लिश में बोला जाता है क्रिस्टल सिस्टम, क्रिस्टल सिस्टम। उसके बाद से पढ़ना है ब्रेविस जालक के बारे में, ब्रेविस जालक इंग्लिश में बोला जाता है ब्रेविस लैटिस, इंग्लिश में बोला जाता है क्या चीज, तो ब्रेवियस लैटिस।
जो तीसरा थर्ड पॉइंट हो जाएगा क्या चीज, तो क्रिस्टल कक्षाएं, क्रिस्टल कक्षाएं, इसको इंग्लिश में बोला जाता है क्रिस्टल क्लासेस। तो इतने प्रकार में हमें पढ़ना है ज्यामिति के आधार पर क्रिस्टलीय ठोसों का। तो यहाँ पे जो क्रिस्टल तंत्र होते हैं वो सात होता है, ये भी बात याद रखनी है। ब्रेविस जालकों की जो संख्या होती है वो फोर्टीन होती है, विस्तार से ये सारा चीज़ बताया जाएगा। और उसके बाद से क्रिस्टल कक्षाओं की जो संख्या होती है वो होता है थर्टी टू, ये बात याद रखनी है। जिसमें से हम डिस्कशन करेंगे इन दो चीज़ों पे, क्रिस्टल तंत्र और ब्रेविस जालक के बारे में। क्यों ऐसा किया जाएगा? क्योंकि आपके सिलेबस में यही है, क्रिस्टल तंत्र और ब्रेविस जालक के बारे में डिस्कशन आपको किया जाएगा। दूसरी बात, इस साइड में चलते हैं तो ये चारों प्रकारों के बारे में हमें विस्तार से पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, इसके एग्जाम्पल को जानना है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो आपने समझ लिया कि क्रिस्टलीय ठोसों को कितने आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो क्रिस्टलीय ठोसों को दो आधार पर वर्गीकृत किया गया है। एक को बोला जाता है उनके मध्य जो अवयवी कण होते हैं या संघटक कण होते हैं उनके मध्य बंध के आधार पर, और दूसरा क्या, तो ज्यामिति के आधार पर। तो यहाँ पे बंध के आधार पर चार प्रकार के क्रिस्टलीय ठोसों के बारे में पढ़ना है। पहला होगा आणविक ठोस यानी कि मॉलिक्यूलर सॉलिड, दूसरा आयनिक ठोस यानी कि आयनिक सॉलिड, तीसरा सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस, इसी को नेटवर्क ठोस भी बोला जाता है यानी कि कोवैलेंट सॉलिड, और चौथा हो जाएगा धात्विक ठोस यानी कि मेटॉलिक सॉलिड। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे। उसके बाद से क्रिस्टल तंत्र ज्यामिति के आधार पर जो चीज़ें पढ़नी है, क्या क्या चीज़, तो क्रिस्टल तंत्र इसकी संख्या है सेवन। उसके बाद से ब्रेविस चालक इसकी संख्या होती है फोर्टीन। यही आपके सिलेबस में एनसीईआरटी में यही है, एनसीईआरटी में यही चीज़ है जो चीज़ यहाँ पे लिख दिया गया है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये सारी चीज़ें समझ लिए होंगे। तो इसका स्क्रीनशॉट लेना है और उसके बाद से हम सभी को एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने नोट कर लिया होगा या स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम पढ़ेंगे सबसे पहला ठोस किसके आधार पर, किसके आधार पर, तो संघटक कण या अवयवी कणों के मध्य बंध के आधार पर, और जिसमें पहला हम लोग पढ़ेंगे आणविक ठोस। देखते रहिए, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। और यदि आपको समझ में आती है चीज़ें तो ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्रिस्टलीय ठोस, सबसे पहला क्रिस्टलीय ठोस क्या चीज़, तो पहला नंबर पे आ जाएगा जिसे बोला जाता है आणविक ठोस। आणविक ठोस इंग्लिश में बोला जाता है मॉलिक्यूलर सॉलिड। देखते रहिए, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो आणविक ठोस क्या होते हैं, सबसे पहले इसके बारे में आप समझिए। तो इसके अवयवी कण जो होते हैं अणु होते हैं, जो कि आपस में दुर्बल वंडर वाल्स बल से आकर्षित होते हैं। वही चीज हम यहाँ पे लिखते हैं, इसके संघटक कण, संघटक कण क्या होते हैं, अणु होते हैं, जो आपस में दुर्बल, दुर्बल वंडर वाल्स बल से आकर्षित होते हैं, आकर्षित होते हैं। ठीक, तो जिनके संघटक कण या अवयवी कण अणु होते हैं, ऐसे ठोस को बोला जाता है आणविक ठोस। समझते चलना है, इस प्रकार के ठोस को क्या कहा जाता है, तो आणविक ठोस कहा जाता है। जैसे कि, कि शुष्क CO2, क्या चीज, तो शुष्क CO2 solid state में होगा, इसी को शुष्क बर्फ भी बोला जाता है, शुष्क बर्फ। तो ये कैसा ठोस है, तो ये है आणविक ठोस, क्योंकि इसके संघटक कण क्या होते हैं, अणु होते हैं। इसके संघटक कण क्या होते हैं, तो अणु होते हैं। इतनी चीज़ें आपने समझा। अब हम समझेंगे कि ये जो आणविक ठोस हैं कितने प्रकार के होते हैं। तो आणविक ठोस को तीन भागों में बांटा गया है, यानी कि आणविक ठोस तीन प्रकार के होते हैं। तो आणविक ठोस, आणविक ठोस निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के होते हैं। ठीक, आणविक ठोस तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन? तो जिसमें पहला हो जाएगा ध्रुवीय आणविक ठोस, पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड। दूसरा हो जाएगा अध्रुवीय आणविक ठोस। उसके बाद से तीसरा हो जाएगा हाइड्रोजन बंध से, हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस।
तो जो ये आणविक ठोस है वो तीन प्रकार के हैं। कौन कौन सा? तो पहला है ध्रुवीय आणविक ठोस, दूसरा अध्रुवीय आणविक ठोस और तीसरा हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। तो तीन प्रकार के ये आणविक ठोस होते हैं और इन सभी के जो संघटक कण होंगे वो क्या होंगे? अणु होंगे। ये बात याद रखनी है। तो आणविक ठोस का ही संघटक कण अणु होता है, तो इतने प्रकार का आणविक ठोस, तो सभी प्रकार के आणविक ठोसों का संघटक कण क्या होगा? तो अणु ही होगा। ये बात याद रखनी है। जो आपस में दुर्बल वंडरवाल्स बल से आकर्षित होता है। अब ये क्या होता है दुर्बल वंडरवाल्स बल? तो क्लास इलेवेंथ में इस बल के बारे में बताया गया कि जो आ, कणों के मध्य आकर्षण बल लगता है उसी को बोला जाता है वंडरवाल्स बल, जिसको कि एलेवेंथ में आपको बताया गया होगा। जरूर ये नाम आप लोगों को याद होगा। तो यहाँ पे आपको आणविक ठोस को तीन भागों में रख करके अध्ययन करना है, यानी कि आणविक ठोस तीन प्रकार के होते हैं। एक को बोला जाता है ध्रुवीय आणविक ठोस, दूसरे को कहते हैं अध्रुवीय आणविक ठोस और तीसरे को बोला जाता है हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। तो यहाँ पे आणविक ठोस भी तीन प्रकार के, जिसमें सबसे पहले के बारे में हम वर्णन करेंगे जिसका नाम है ध्रुवीय आणविक ठोस। तो समझते चलना है ध्रुवीय आणविक ठोस क्या है। तो दो भिन्न विद्युत ऋणात्मक तत्व जब आपस में सहसंयोजी बंध से जुड़े होते हैं, दो भिन्न विद्युत ऋणात्मक तत्व आपस में सहसंयोजी बंध से जुड़े होते हैं तो उनके अणु ध्रुवीय हो जाते हैं। कैसे ध्रुवीय होते हैं ये बात हम करेंगे यहाँ पे। जैसे कि हमारे पास एक एग्जाम्पल लेते हैं जो होता है क्या चीज़, तो एच सी एल का, हाइड्रोजन क्लोराइड का। किसका? तो हाइड्रोजन क्लोराइड का, जिसमें हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच एकल सहसंयोजी बंध है। अब सहसंयोजी बंध क्या होता है? तो परमाणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से जो बंध बनता है उसी को बोला जाता है सहसंयोजी बंध। जब एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है तो वहाँ पे एकल बंध बनता है, जब दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है तो वहाँ पे डबल बॉन्ड, और जहाँ पे तीन तीन इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है वहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड बनते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखा जाए तो हाइड्रोजन और क्लोरीन अलग-अलग तत्व है, भिन्न विद्युत ऋणात्मक तत्व है। विद्युत ऋणात्मक तत्व क्या होते हैं? तो ऐसे तत्व जिसमें इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता होती है, और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेंगे तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाले तत्व पर चार्ज आता है, जिस चार्ज को कहा जाता है ऋणात्मक चार्ज, यानी कि निगेटिव चार्ज, और जो इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है उस पर आता है पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पे क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता है यानी कि विद्युत ऋणात्मकता गुण है, वो हाइड्रोजन से ज़्यादा है। तो कहने का मतलब ये दोनों क्या है, अलग अलग प्रकार के विद्युत ऋणात्मक तत्व, एक बराबर नहीं है। इस कारण से इस पर ध्रुवणता आती है। कैसे ध्रुवणता आती है? तो जो जिसके पास अधिक, जिसके पास अधिक विद्युत ऋणात्मकता का गुण होता है वो साझेदारी के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है, अपनी ओर खींचता है, अपनी ओर खींचता है। जिस कारण से साझेदारी का इलेक्ट्रॉन जो है, जिसके पास विद्युत ऋणात्मकता गुण ज़्यादा है, उधर की ओर जाने लगता है। यानी कि अब क्या कर रहा है, साझेदारी के इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है। जब साझेदारी के इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है तो ग्रहण करने वाला बनाता है निगेटिव चार्ज, पार्शियल निगेटिव। इसी को डेल्टा निगेटिव से प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि आंशिक, यानी कि पूर्ण रूप से नहीं जा रहा है, फिर भी इलेक्ट्रॉन जो है साझेदारी वाले वो जा रहे हैं किधर, तो जिसके पास विद्युत ऋणात्मकता की क्षमता ज़्यादा है उधर। तो यहाँ पे जिधर से जा रहा है, यानी कि अब ये क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन को त्याग करने वाला, इसलिए ये बनाता है partial negative, partial positive charge. क्या चीज़, तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। इस स्थिति में क्या होता है कि ये प्लस बना लिया और ये ऋणात्मक यानी कि माइनस चार्ज बना लिया। अब HCl में, हाइड्रोजन क्लोराइड में एक ही अणु तो होता नहीं, हमने तो एक ही अणु के बारे में यहाँ पे बताया। तो देखा जाए यहाँ पे तो यह एक HCl अणु है, क्या है, HCl अणु है। यहाँ पे निगेटिव चार्ज बना और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज बना। ये दूसरा HCl अणु है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और यहाँ पे क्या है, निगेटिव चार्ज है। ये तीसरा HCl अणु है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और यहाँ पे निगेटिव चार्ज। तो कहने का मतलब है कि अणुओं की संख्या बहुत अधिक होती है और उस पर क्या है, जब चार्ज आते हैं तो इसी गुण को बोला जाता है ध्रुवता का गुण। किस, क्या चीज़, तो ध्रुवता का गुण। और ऐसे यौगिक ध्रुवीय यौगिक कहलाते हैं। कैसे, तो ध्रुवीय यौगिक, क्योंकि साझेदारी का इलेक्ट्रॉन किसी प्रबल विद्युत ऋणात्मक वाले तत्व की ओर जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हुआ कि एक अणु ये हुआ और दूसरा अणु, इसमें भी ध्रुवीय गुण है। कैसे गुण है, तो ध्रुवीय, और इसमें भी ध्रुवीय गुण है और इसमें भी ध्रुवीय गुण है, ठीक। तो जब दो ध्रुवीय अणु पास में आते हैं तो उनके विपरीत आवेश एक दूसरे से जुड़ने लगते हैं। उसके विपरीत आवेश क्या है, तो एक दूसरे से जुड़ने लगते हैं। किसके द्वारा, तो स्थिर वैद्युत बल द्वारा। किसके द्वारा, तो स्थिर वैद्युत आकर्षण बल द्वारा। स्थिर वैद्युत आकर्षण बल द्वारा ये क्या होते हैं, एक दूसरे से जुड़ने लगते हैं। ठीक, तो यहाँ पे दो ध्रुव जुड़ रहे हैं, इसीलिए इसको जो है द्विध्रुव कहा जाता है। तो क्या हो गया इसमें, द्विध्रुव उत्पन्न हो गया और दो ध्रुव आपस में स्थिर वैद्युत बल द्वारा जुड़ने लगे। ऐसे ही ठोस को कहा जाता है कौन सा ठोस, तो ध्रुवीय आणविक ठोस, ध्रुवीय आणविक ठोस। तो सारा लैंग्वेज इसके बारे में हम लिखेंगे सबसे पहले, लेकिन इससे पहले हम इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं। तो आपके पास ठोस HCl है, उदाहरण देख लिया जाए। उदाहरण तो ठोस HCl है या ठोस NH3 है, NH3 ठोस HCl है या ठोस NH3 है या ठोस ClF है, ClF है Solid State में। ये सभी किसका एग्जाम्पल है, तो ध्रुवीय आणविक ठोस का एग्जाम्पल है। किसका, तो ध्रुवीय आणविक ठोस। यही चीज़ को हम लैंग्वेज में लिखने लिखते हैं। दो भिन्न ध्रुवीय विद्युत ऋणात्मक तत्व, दो भिन्न विद्युत ऋणात्मक तत्व आपस में आपस में सहसंयोजी बंध से जुड़े होते हैं तो अणु ध्रुवीय हो जाता है, तो अणु ध्रुवीय हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया कि क्या हुआ, यहाँ पे दो अलग-अलग विद्युत ऋणात्मक तत्व हैं और जब जुड़ते हैं तो अणु क्या हो जाता है, ध्रुवीय हो जाता है। आगे जिससे द्विध्रुव, जिससे द्विध्रुव उत्पन्न हो जाता है, उत्पन्न होता है। इन ध्रुवीय अणुओं के मध्य स्थिर विद्युत आकर्षण बल होता है, स्थिर विद्युत आकर्षण बल होता है। जो चीज़ बताया गया उसी चीज़ को यहाँ पे नोट कर लिया गया है आसानी के लिए कि आप जो है आसानी से अपने नोट्स को बना सकें। तो जितनी भी चीज़ें थी यहाँ पे ध्रुवीय आणविक ठोस के बारे में ये सारा बताया जा चुका है। एक बार फिर से हम इसका रिवीजन कर लेते हैं। क्या मतलब ध्रुवीय आणविक ठोस क्या होता है, तो जब दो भिन्न विद्युत ऋणात्मक तत्व, जैसे कि हाइड्रोजन का विद्युत ऋणात्मकता अलग होता है और क्लोरीन का विद्युत ऋणात्मकता अलग होता है। तो जब दो भिन्न विद्युत ऋणात्मक तत्व आपस में जुड़ते हैं तो उनके बीच ध्रुवता उत्पन्न हो जाता है, ध्रुवीय गुण उत्पन्न हो जाता है। कैसे? क्योंकि जो प्रबल होता है, जिसमें प्रबल विद्युत ऋणात्मकता का गुण होता है, वह इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है और जिस कारण से साझेदारी के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचता है और जिस कारण से क्या होता है कि उस पर निगेटिव चार्ज और जिधर से इलेक्ट्रॉन जाता है उस पर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और जब दो अणु पास होते हैं तो उन दोनों ध्रुवों के अणु आपस में एक बल द्वारा जुड़ जाते हैं, जिसे बोला जाता है स्थिर वैद्युत आकर्षण बल। और इसके द्वारा वो जुड़ करके जिस प्रकार के ठोस का निर्माण करते हैं उसे बोला जाता है आणविक ठोस। एग्जाम्पल हो जाएगा जैसे कि ठोस एच सी एल, ठोस एन एच थ्री, ठोस सी एल एफ और भी बहुत सारे आदि यहाँ पे लिख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे ठोस देखने को मिलते हैं। तो आपको स्क्रीनशॉट लेना है इसका। उसके बाद से हम दूसरा नंबर जानेंगे आणविक ठोस का, जो होगा क्या, तो अध्रुवीय आणविक ठोस। देखते रहना है यहाँ पे अध्रुवीय आणविक ठोस क्या होता है, बात किया जाए उसका। इसलिए ये सारी चीजें हम मिटाते हैं यहाँ पे। अध्रुवीय आणविक ठोस बी नंबर पे आणविक ठोस। सबसे पहले बात इसकी लैंग्वेज को हम देखेंगे कि अध्रुवीय आणविक ठोस क्या होता है। तो जब समान विद्युत ऋणात्मकता वाले तत्व एक दूसरे से जुड़ करके अणु बनाते हैं तो ऐसे अणु ध्रुवीय नहीं होते हैं, ऐसे अणु में ध्रुवता नहीं होती है। कैसे नहीं होती है ये भी हम बताएंगे। अब ये किससे जुड़े होंगे, ऐसे अणु किस प्रकार से जुड़े होंगे, तो आपस में दुर्बल वंडरवाल्स द्वारा जुड़े होते हैं और ये से ठोस को बोला जाता है अध्रुवीय आणविक ठोस। इसी चीज़ को हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं। जब दो समान विद्युत ऋणात्मक तत्व एक दूसरे से जुड़कर, एक दूसरे से क्या करके, तो जुड़ करके, जब दो समान विद्युत ऋणात्मक तत्व एक दूसरे से जुड़ करके अणु बनाते हैं, अणु बनाते हैं तो उनके मध्य ध्रुवणता ध्रुवणता उत्पन्न नहीं होती, उत्पन्न नहीं होती। ऐसे ठोसों के अणु, ऐसे ठोसों के अणु दुर्बल वंडरवाल्स बल द्वारा आकर्षित होते हैं, आकर्षित होते हैं। ठीक है, बात किया जाए एग्जाम्पल का, उदाहरण का, जैसे कि H2 solid state में या I2 solid state में, ठीक, या N2 solid state में आदि। ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं? तो ये सभी एग्जाम्पल हैं अध्रुवीय आणविक ठोस का, जिसमें का हम एक पार्ट यहाँ पे ले लेते हैं, जैसे कि H2 लिया जाए, किसके अवस्था में, तो Solid state में। ठीक है, H2 जो है Solid state में, तो इसमें हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन है, जिसके मध्य एकल सहसंयोजी बंध है। तो कहने का मतलब है कि जब दो समान विद्युत ऋणात्मक तत्व सहसंयोजी बंध द्वारा, किसके द्वारा, तो सहसंयोजी बंध द्वारा, सहसंयोजी बंध द्वारा एक दूसरे से जुड़कर अणु बनाते हैं तो उनके मध्य ध्रुवणता नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? तो ये दोनों समान है, दोनों की विद्युत ऋणता समान है, दोनों की विद्युत ऋणात्मकता क्या है, समान है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी गुण समान है। इस कारण से साझेदारी का इलेक्ट्रॉन कहीं भी नहीं जाएगा, मतलब कि कोई भी तत्व साझेदारी के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित नहीं कर सकता है, क्योंकि दोनों में समान गुण है, और इस कारण इसमें आयन नहीं बनेगा। जैसे कि वहाँ पे आवेश आ जाता था, एक पे पॉजिटिव दूसरे पे निगेटिव, ऐसा इसमें देखने को नहीं मिल रहा है। और जिसमें ऐसा देखने को नहीं मिलेगा ऐसे ठोसों को बोला जाता है कौन सा ठोस, अध्रुवीय आणविक ठोस। ऐसे यौगिक जो है अध्रुवीय यौगिक कहलाते हैं। ये भी चीज़ें आपको क्लास इलेवेंथ में बताया गया होगा। और इसका एग्जाम्पल है क्या चीज़, तो H two, I two, N two, ये सभी क्या है, तो इसके एग्जाम्पल है। इतनी चीज़ें आपने समझा, उम्मीद है कि सब कुछ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा, और यदि समझ में आता है तो ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताएं। अब तीसरा देखा जाए, तीसरा आणविक ठोस का प्रकार जिसमें हो जाएगा क्या चीज़, तो हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। सी नंबर पे आ जाएगा हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस, आणविक ठोस। देखिए बात आती है हाइड्रोजन बंध, हाइड्रोजन बंध की, तो स्पष्ट है कि इसमें हाइड्रोजन अवश्य होगा। ठीक है, क्या होगा तो हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन जब, हाइड्रोजन जब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ करके अणु बनाता है, सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ करके क्या बनाता है, अणु बनाता है। जब हाइड्रोजन फ्लोरीन के साथ, ऑक्सीजन के साथ और नाइट्रोजन के साथ जुड़ करके क्या बनाता है, सहसंयोजी बंध बनाता है, तो उसमें एक विशेष प्रकार का बंध देखने को मिलता है, उसी को हाइड्रोजन बंध कहा जाता है। जैसे कि इसका हम एग्जाम्पल ले लेते हैं तो हो जाएगा एच एफ, और इसका एग्जाम्पल ले लिया जाएगा तो हो जाएगा एच टू ओ। यौगिक तो बना रहा है हाइड्रोजन ऑक्सीजन से भी और फ्लोरीन से भी, और यहाँ पे हाइड्रोजन और नाइट्रोजन के बीच यौगिक ले लिया जाए तो वो होगा एन एच थ्री। ये सभी किस अवस्था में है, तो Solid state में। किस अवस्था में है, तो ठोस अवस्था में। तो ऐसे ठोस को बोला जाता है हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। जैसे कि हम यहाँ पे देख लेते हैं किसके बारे में, तो एच एफ का एग्जाम्पल ले लेते हैं या एच टू ओ का ही लेते हैं। देखो तो सबसे पहले देखा जाए तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच यहाँ पे बंध होगा, तो ऑक्सीजन यहाँ पे हाइड्रोजन के साथ इस तरह से दो एकल बंध बनाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, दो हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, किसमें, तो एच टू ओ में। अब यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन होते हैं, इस इलेक्ट्रॉन को लोन पेयर बोला जाता है, एल पी। ऐसे एकाकी युग्म, ऐसे इलेक्ट्रॉन जो कि साझेदारी में भाग नहीं लेते हैं, तो उसको बोला जाता है लोन पेयर। अब एक ही अणु तो होगा नहीं जल में, बहुत सारे अणु होंगे एच टू ओ में। जैसे कि एक यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, वही स्थिति इसमें भी देखने को मिलती है। अब यहाँ पे ऑक्सीजन की जो विद्युत ऋणात्मकता है वो उच्च होती है और हाइड्रोजन की निम्न होती है। तो कहने का मतलब कि ऑक्सीजन में इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का गुण अधिक है और हाइड्रोजन में कम है, जिस कारण से ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा। अभी हम लोग उसके बारे में सीख, सीख चुके हैं। तो यहाँ पे ऑक्सीजन क्या करेगा, तो साझेदारी के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा। आकर्षित करने के कारण क्या बनाएगा, जो ग्रहण करता है इलेक्ट्रॉन को वो ऋणायन बनाता है, और जो त्यागता है पता है क्या बनाता है, धनायन बनाता है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे लिख दिया। यहाँ पर भी वही स्थिति होगी, ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है साझेदारी के, इसलिए ये ऋणायन बना रहा है, और ये इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है इसलिए क्या बना रहा है, धनायन बना रहा है। इतनी चीज़ें आपने समझा। अब देखो, जब एक अणु का धनावेश सिरा दूसरे अणु के ऋणावेश सिरे से सिरे के पास होता है तो उनके बीच आकर्षित होने लगता है, क्योंकि दो विपरीत आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। ये चीज़ आप लोगों ने सीखा है पहले, ठीक है। तो क्या होता है, उनमें आकर्षण होता है, तो इस कारण से ये एक बंध से जुड़ने लगते हैं जिसे डॉटेड लाइन से हम इंडिकेट करते हैं। उसी प्रकार एक और यहाँ पे आपका आ गया एच टू ओ अणु, क्या तो एच टू ओ अणु, तो यहाँ पे क्या है, तो ये पॉजिटिव चार्ज बनाएगा, ये पॉजिटिव चार्ज और ये निगेटिव चार्ज, इसके पास इलेक्ट्रॉन है। फिर से इसमें डॉटेड लाइन द्वारा इसे प्रदर्शित करेंगे, एक बंध बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव है और यहाँ पे निगेटिव है। और इसी प्रकार के बंध को बोला जाता है हाइड्रोजन बंध। क्या कहते हैं, हाइड्रोजन बंध, यानी कि एच बी। क्या चीज़, तो एच बी। तो जब हाइड्रोजन फ्लोरीन के साथ या ऑक्सीजन के साथ नाइट्रोजन के साथ जुड़ करके सहसंयोजी यौगिक बनाता है तो उन अणुओं के मध्य एक विशेष प्रकार का बंध देखने को मिलता है और उसी को बोला जाता है हाइड्रोजन बंध। और ये जो हाइड्रोजन बंध है इसको डॉटेड लाइन द्वारा यानी कि कटी हुई लाइन द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। और ऐसे ठोस जिसमें कि हाइड्रोजन बंध देखने को मिलता है, ऐसे ठोसों को बोला जाता है हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। इतनी चीज़ें आपने समझ लिया कि हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस क्या होता है। इसमें भी वही होगा कि वे ठोस जिनके अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बंध होता है, ऐसे ठोस को बोला जाता है हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। तो यहाँ पे आपने पूरा कंप्लीट जानकारी ले लिया आणविक ठोस के बारे में, आणविक ठोस क्या होता है। तो इनके संघटक कण अणु होते हैं और ये तीन प्रकार के होते हैं। एक को बोला जाता है ध्रुवीय आणविक ठोस, इसके भी बारे में हमने कंप्लीट जानकारी दिया। दूसरा होता है अध्रुवीय आणविक ठोस, इसको भी हमने बता दिया। और तीसरा होता है कौन सा, तो हाइड्रोजन बंध से आबंधित आणविक ठोस। यहाँ पे कुछ भी स्किप नहीं किया जाता है और यहाँ पे सटीक जानकारी दी जाती है और जो आपके सिलेबस में है वो कम्प्लीटली आपको बताया जाता है। ये नहीं है कि हम यहाँ पे कोई पेड बैच लागू कर रहे हैं और इसके बाद का जो वीडियो होगा केवल पेड बैच में ही बच्चे देख पाएंगे और वो नहीं देख पाएंगे बच्चे जो कि क्लासेस नहीं ज्वाइन किया है, यानी कि जिसने फीस नहीं भरी है। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। यहाँ से यहाँ पे आपको क्रमबद्ध वीडियो देखने को मिलेगा, यानी कि जो भी वीडियो यहाँ पे मिलेगा सभी बच्चों के लिए फ्री होगा। ये नहीं है कि आपको जो है इसको पढ़ने के लिए कोई शुल्क देना होगा। तो जब शुल्क देना ही नहीं है तो इसको जो है आपको विस्तार से देखना है और आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है।
और आपके एग्जाम में यह बहुत ही मदद करने वाला है। तो इतनी चीज़ें आपने समझा। यहाँ पे हमने एक पार्ट कंप्लीट किया हुआ है जो है क्या, तो आणविक ठोस। लेकिन इसमें अभी बाकी है, क्या बाकी है? आणविक ठोस की विशेषता। ये कौन पढ़ेगा इसके बारे में भी तो जानना जरूरी है, क्योंकि कभी-कभी एग्जामिनेशन में विशेषता ही पूछ देता है, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, तो वे भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कुछ भी स्किप नहीं करना है आपको, जो है लाइन वाइज यहाँ पे पढ़ना है और आप बहुत ही अच्छे से समझ पाएंगे। हाँ, तो अब हम जान लेते हैं आणविक ठोसों की विशेषता। चलिए, तो ये भी हम जान लेते हैं आणविक ठोसों की विशेषता क्या होती है। आणविक ठोसों की विशेषता, आणविक ठोसों की विशेषताएं समझते चलना है। आणविक ठोसों की विशेषताएं क्या होती हैं? तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात क्या है, तो इनके गलनांक बहुत कम होते हैं, ठीक है ना। इनके गलनांक कम होते हैं। गलनांक का क्या मतलब? गलनांक का क्या मतलब? वह निश्चित ताप, वह फिक्स ताप जिस पर कोई ठोस पिघलने लगता है, यानी कि ठोस से द्रव अवस्था में जाने लगता है, वही उसका क्या कहलाता है? गलनांक कहलाता है। जैसे कि हम कहें कि आपने लिया है बर्फ, तो बर्फ का जो गलनांक होता है जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, मतलब कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ लिक्विड फॉर्म में, द्रव अवस्था में जाने लगता है। दूसरा बात किया जाए, सबसे पहला तो हो गया इनका गलनांक क्या होता है, कम होता है। दूसरी बात कि ऐसे ठोस नरम व मुलायम होते हैं, ऐसे ठोस नरम व मुलायम होते हैं। क्या होते हैं? नरम व मुलायम होते हैं। चीज़ों को समझते चलना है। उसके बाद से तीसरा विशेषता, नरम का क्या मतलब या मुलायम का क्या मतलब, यानी कि इसको छूने पर ये मुलायम लगते हैं। नरम का मतलब है कि इसको चाकू से भी काटा जा सकता है, इतने ये नरम होते हैं। अगली जो विशेषता होगी वो क्या है, तो ये विद्युत के कुचालक होते हैं। हाँ, तो ये क्या होते हैं, विद्युत के कुचालक होते हैं, कुचालक होते हैं, मतलब कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित नहीं हो सकती है। तो ये रहा आणविक ठोस की विशेषता, और आणविक ठोस के बारे में कंप्लीटली जानकारी आपने ले लिया है। तो इतनी चीज़ें आपने समझा, ये सब कुछ आपको नोट करते चलना है ताकि आपका जो, अ, प्रिपरेशन है, तैयारी है, वो बहुत ही अच्छे ढंग से हो पाए। और यदि आप एग्जामिनेशन में अच्छा करते हैं तो हम लोगों के लिए बहुत ही बड़ी बात होती है, गर्व की बात होती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आणविक ठोस के बारे में कंप्लीट जानकारी हमने दिया।
अब दूसरा जो ठोस पढ़ा जाएगा, क्रिस्टलीय ठोस, उसका नाम क्या होगा? तो उसका नाम होगा आयनिक ठोस। क्या चीज? तो आयनिक ठोस। दूसरा नंबर आयनिक ठोस, इंग्लिश भी है वही होगा सॉलिड। ठीक है, आयनिक ठोस क्या होते हैं समझना है इसमें। तो आयन, यहाँ पे एक शब्द देखने को मिल रहा है, क्या चीज? तो आयन। आयन का मतलब है कि इसमें आयन देखने को मिलेगा। आयन कितने प्रकार के होते हैं? आयन कितने प्रकार के? तो दो प्रकार के। एक को बोला जाता है धनायन और दूसरे को बोला जाता है ऋणायन। इसका मतलब है कि आयन भी पदार्थ का संघटक कण है, अवयवी कण है, और ऐसे ठोस जो आयनों से मिलकर बने हो, यानी कि धनायनों और ऋणायनों से मिलकर के बने होते हैं, ऐसे ठोस को बोला जाता है आयनिक ठोस। यानी कि इनके अवयवी कण क्या होते हैं? धनायन और ऋणायन होते हैं, और जिनके मध्य प्रबल विद्युत आकर्षण बल होता है। क्या होता है? प्रबल विद्युत आकर्षण बल होता है। वही चीज लिखेंगे, इनके अवयवी कण धनायन एवं ऋणायन होते हैं। इनके मध्य प्रबल, इनके मध्य प्रबल विद्युत आकर्षण बल होता है। ठीक है, इनके मध्य कौन सा बल होता है? तो प्रबल विद्युत आकर्षण बल से ये क्या होते हैं? बंधे होते हैं। और ऐसे ही ठोसों को बोला जाता है आयनिक ठोस। क्या सा ठोस? तो आयनिक ठोस। जैसे कि हम बात करें यहाँ पे NaCl का, NaCl यदि इसको तोड़ा जाएगा तो Na पे प्लस और Cl पे माइनस बनेगा। क्या बनेगा? Na पर प्लस और Cl पे माइनस। वही चीज़ यहाँ पे दिखाते हैं, Na पे प्लस और Cl पे माइनस। ठीक है, तो कहने का मतलब इसके पास क्या है? आयन है, धनायन और ऋणायन। तो जो इससे बने होते हैं ऐसे ठोस को ही बोला जाता है आयनिक ठोस। ऐसे ही ठोसों को बोला जाता है आयनिक ठोस। एक बात और याद रखनी है, तो कोई ऋणायन जो होता है वो आकार में बड़ा होता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर रहा है तो उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या में वृद्धि होगी। जब इलेक्ट्रॉनों की संख्या में वृद्धि होगी तो उसका जो वॉल्यूम होगा, उसका जो आकार होगा, उसमें वृद्धि होगी। और कोई ठोस, कोई पदार्थ जो है क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को त्यागता है तब धनायन बनाता है, यानी कि उसमें से इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, जिस कारण से वो आकार में क्या होगा, छोटा होगा। जैसे कि हम इनकी संरचना की बात कर लें तो संरचना की बात करते हैं तो ये वाला है ऋणायन, ये धनायन, क्या ऋणायन धनायन, ऋणायन धनायन, ऋणायन धनायन, ठीक है, ऋणायन धनायन। अब यहाँ पे होगा धनायन ऋणायन, धनायन, उसके बाद से ऋणायन, धनायन और ऋणायन। तो इस तरह की संरचना देखने को मिलती है किसमें, तो NaCl में। क्यों इस ऋणायन का आकार बड़ा है और क्यों धनायन का आकार छोटा है, इसके भी बारे में हमने बात कर लिया। अब हम बात करेंगे विशेषताएं की, यानी कि क्या चीज़, तो आयनिक ठोस के गुण या विशेषताएं। आयनिक ठोसों के गुण या विशेषताएं, विशेषताएं ये हम बात कर लेते हैं। क्या विशेषताएं होती है आयनिक ठोसों की, क्या विशेषताएं होती हैं आयनिक ठोसों की? तो सबसे पहली बात कि ये दृढ़ होते हैं। क्या होते हैं? दृढ़। वहाँ पे उसके प्रति जो आणविक ठोस है वो तो होता था कैसा, मुलायम होता था, लेकिन ये क्या होते हैं, दृढ़ होते हैं, लेकिन ये भंगुर होते हैं। सबसे पहला हो जाएगा कि ये दृढ़ होते हैं परंतु भंगुर होते हैं, ठीक है, दृढ़ होते हैं, थोड़ा बहुत कठोर होते हैं, लेकिन भंगुर भी होते हैं। अब भंगुर का क्या मतलब, जैसे कि आपके पास एक बड़ा सा राख का टुकड़ा है, उसको आप दबाएंगे तो छोटे-छोटे टुकड़ों में वो क्या हो जाएगा, टूटने लगेगा। इसी स्थिति को तो बोला जाता है भंगुर अवस्था। कौन सी अवस्था, तो भंगुर अवस्था। तो कहने का मतलब है कि ये जो आयनिक ठोस होते हैं दृढ़ होते हैं, परंतु क्या होते हैं, भंगुर होते हैं। दूसरी बात कि इनकी जालक ऊर्जा उच्च होती है, इनकी जालक ऊर्जा क्या होती है, उच्च होती है। ऐसे ठोसों की जालक ऊर्जा क्या होती है, उच्च होती है। उसके बाद से तीसरी बात हम करेंगे तो इनका जो गलनांक एवं क्वथनांक होता है ये भी उच्च होता है।
इनका गलनांक एवं क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है। इनका गलनांक एवं क्वथनांक क्या होता है, उच्च होता है। जालक ऊर्जा का क्या मतलब, जिस ऊर्जा से ये एक दूसरे से बंधे हुए हैं भाई, जिस ऊर्जा से एक दूसरे से बंधे हुए धनायन और ऋणायन, वही क्या है, जालक ऊर्जा है। और जालक ऊर्जा उच्च होती है, इसलिए इनके अणुओं को तोड़ना कठिन काम होता है। और इसलिए तो बोला गया कि ये क्या होते हैं, दृढ़ होते हैं। क्या होते हैं, दृढ़ होते हैं। आगे, इनका गलनांक एवं क्वथनांक उच्च होता है, मतलब कि उच्च ताप पर ये द्रव अवस्था में जाएंगे या वाष्प अवस्था में परिवर्तित होंगे। और अगली जो इंपॉर्टेंट बात है इसको जानना है, क्या है चौथा नंबर पे, तो ये गलित या विलयन अवस्था में, गलित या विलयन अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं, किंतु ठोस अवस्था में विद्युत के कुचालक होते हैं। वही चीज लिखेंगे, ये गलित या विलयन अवस्था में, विलयन अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं। क्या होते हैं, सुचालक होते हैं, किंतु, किंतु ठोस अवस्था में विद्युत के कुचालक होते हैं। क्या होते हैं, कुचालक होते हैं। इतनी बातें आपने समझ लिया कि क्या होते हैं। तो विलयन अवस्था में विद्युत के सुचालक होंगे, गलित अवस्था में सुचालक होंगे। क्यों? क्योंकि जब इनको घोला जाता है या इसको पिघलाया जाता है तो इसके जो आयन है ऊर्जा पा करके, इसके जो कण है ऊर्जा पा करके आयनित हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, आयनित हो जाते हैं। और आयनित जैसे ही होते हैं इलेक्ट्रिसिटी उसमें फ्लो किया जाएगा तो आसानी से इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह होगा, यानी कि ये विद्युत के क्या हो जाएंगे, सुचालक हो जाएंगे। और इस तरह से ऐसे ठोस में रखा हुआ है, जैसे कि नमक, सभी लोगों के घर में नमक होगा और नमक में यदि आप इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित करते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित नहीं होगा, यानी कि वो क्या है, ठोस अवस्था में विद्युत का कुचालक है और विलयन या गलित अवस्था में विद्युत का सुचालक है। अब बात किया जाए उदाहरण की, उदाहरण की जैसे कि NaCl है, Solid State में होता ही है, KCl है, ये भी Solid State में होता ही है, AgNO3 है, क्या है, AgNO3 है, ये भी Solid State में होता ही है, या ए जी सी एल है, क्या चीज़, ए जी सी एल, ये भी होता है Solid State में। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं जो कि हमें Solid State में ये चीज़ दिखाई देती है। जैसे कि और भी है, एम जी सी एल टू है, सी ए सी एल टू है, सी ए सी एल टू। ये सारी जो चीज़ें हैं कैसे ठोस हैं, तो किस प्रकार के ठोस है, आयनिक ठोस है। समझ में आ चुकी हैं सारी बातें। यदि समझ में आ चुकी हैं तो ज़रूर आप कमेंट के माध्यम से बताएं। आगे अब हम अगला जो पढ़ेंगे वो होगा कौन सा, तो वो होगा सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस। बने रहिएगा वीडियो में अंत तक, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। चलिए अब हम इन चीज़ों को मिटाएंगे, आपको स्क्रीनशॉट लेना है और इसको अपनी नोटबुक में नोट करते चलना है। तो दूसरा भी हमने कंप्लीट कर लिया जिसका नाम था आयनिक ठोस, आयनिक सॉलिड, आयनिक ठोस, आयनिक सॉलिड। अब हम बात करेंगे तीसरा जो होगा बहुत ही इम्पोर्टेंट, ये भी, और यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सब कुछ जो बताया जा रहा है बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें बताया जा रहा है। तीसरा नंबर पे जो होगा क्या, सहसंयोजक, सहसंयोजक ठोस, या इसी को बोला जाता है नेटवर्क ठोस। इंग्लिश की बात किया जाए कोवेलेंट सॉलिड और नेटवर्क सॉलिड, नेटवर्क सॉलिड। देखते रहिए, सारी चीज़ों को समझते रहिए। बात किया जाए सहसंयोजक क्रिस्टल का क्या होता है, तो ऐसे क्रिस्टल जिनके संघटक कण सहसंयोजी बंध से आपस में जुड़े होते हैं। इनके जो संघटक कण होते हैं वो परमाणु होते हैं जो कि आपस में सहसंयोजी बंध से जुड़े होते हैं। तो ऐसे क्रिस्टल को, ऐसे ठोस को बोला जाता है सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस। देखा जाए यहाँ पे सहसंयोजक ठोस की बात किया जाए, सहसंयोजी ठोस की बात किया जाए, तो वो चीज़ हम लिख लेते हैं, वे क्रिस्टल, वे क्रिस्टल जिसके संघटक कण, संघटक कण, यहाँ पे संघटक कण की बात किया जाएगा परमाणु का, ठीक है ना, संघटक कण सहसंयोजक, सहसंयोजक बंध से, बंध से जुड़े होते हैं, जुड़े होते हैं। ऐसे ठोस को, ऐसे ठोसों को क्या कहते हैं? नेटवर्क ठोस कहते हैं, नेटवर्क ठोस कहते हैं, नेटवर्क ठोस कहते हैं। मतलब कि इनके परमाणु आपस में सहसंयोजी बंध द्वारा इस प्रकार से जुड़ जाते हैं, इनके संघटक कण आपस में सहसंयोजी बंध द्वारा इस प्रकार से जुड़ जाते हैं कि एक नेटवर्क का निर्माण कर लेते हैं। किसका निर्माण कर लेते हैं? नेटवर्क का। जैसे कि हम कहें कार्बन, देखो तो कार्बन की संयोजकता चार होती है। क्या होता है? चार, क्योंकि इनको चार इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है अपने बाह्य कोश को पूरा करने के लिए, यानी कि अक्रिय गैस संरचना प्राप्त करने के लिए। तो ये चार अतिरिक्त कार्बन से जुड़ा आता है, चार अतिरिक्त कार्बन से जुड़ा, ये भी चार अतिरिक्त कार्बन से जुड़ेगा, ये भी चार अतिरिक्त कार्बन से जुड़ेगा। इस तरह से यह जुड़ करके क्या करता है, तो एक आपका जाल बना लेता है, नेटवर्क बना लेता है। किसका? तो सहसंयोजी ठोस का। किसका? तो सहसंयोजी ठोस का। इसका जो विशेषता होगा उस विशेषता की बात करेंगे तो सबसे पहली बात क्या, तो इनका गलनांक व क्वथनांक उच्च होता है। विशेषताएं की बात किया जाए या गुणधर्म की, विशेषताएं या गुणधर्म की बात कर लिया जाए किसका, तो सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस का, तो क्या होता है, तो इनका गलनांक व क्वथनांक बहुत ही उच्च होता है। पहला नंबर, इनका गलनांक एवं क्वथनांक उच्च होता है। क्या होता है? उच्च होता है। बात किया जाए दूसरा नंबर पे क्या होगा, तो ऐसे ठोस बहुत ही कठोर होते हैं, अत्यंत कठोर, ठीक। तो ये अत्यंत कठोर होते हैं, कठोर होते हैं। जैसे कि हीरा का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा, तो हीरा सबसे कठोर पदार्थ होता है। तो ऐसे ठोस बहुत ही कठोर होते हैं। अगली बात किया जाए तो ग्रेफाइट को छोड़ दिया जाए, ग्रेफाइट को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी विद्युत के कुचालक होते हैं। बात किया जाए तीसरा, तो ग्रेफाइट को छोड़ करके, ग्रेफाइट को छोड़कर अन्य सभी विद्युत के कुचालक होते हैं। क्या होते हैं? कुचालक होते हैं। ठीक, तो ग्रेफाइट को छोड़ दिया जाए तो अन्य सभी क्या होते हैं? विद्युत के कुचालक होते हैं। चीजों को आप समझते चलिए। इसका मतलब है कि ग्रेफाइट ही ऐसा सहसंयोजक ठोस है, नेटवर्क ठोस है, जो कि विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है। क्या होता है? सुचालक होता है। अगली बात किया जाए चौथा विशेषता, तो ये किसी भी प्रकार के विलायक में घुलनशील नहीं होते हैं, मतलब कि सभी विलायकों में अविलेय होते हैं, अघुलनशील होते हैं। इसको किसी भी प्रकार के विलायक में घोला नहीं जा सकता। जैसे कि चीनी या नमक को पानी में घोला जा सकता है, तो पानी विलायक है, लेकिन वहीं पे आप हीरा को घोलिए, घुलेगा नहीं घुलने वाला। कहने का यही मतलब है हमारा कि ये किसी भी प्रकार के विलायक में अविलेय होते हैं। ये सभी विलायकों में, सभी विलायकों में अविलेय होते हैं। क्या होते हैं? अविलेय होते हैं। बात कर लिया जाए एग्जाम्पल की, उदाहरण की, तो उदाहरण भी इसके बहुत ही सटीक है और उदाहरण भी यहाँ से आपको पूछे जाते हैं। जैसे हीरा हो गया, ग्रेफाइट हो गया, सिलिकॉन कार्बाइड हो गया। उदाहरण में देखा जाए तो हीरा, ग्रेफाइट, हीरा और ग्रेफाइट क्या है? कार्बन के अपरूप है। क्या है? कार्बन के अपरूप है। यह सिलिकॉन कार्बाइड, इसको एस आई सी से इंडिकेट किया जाता है। किससे? तो एस आई सी। इसी को नाम दिया जाता है कोरेंडम। इसी का दूसरा नाम है क्या चीज? कोरेंडम। नाम सुने होंगे आप लोग कोरेंडम का। तो ये है, और भी कुछ हैं, यानी कि आगे लिख देते हैं आदि। तो यहाँ पे बात कर लिया हमने सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस के बारे में, और ये भी आप लोग खूब अच्छे से समझ लिए। अब हम अगला जो जानेंगे वह होगा क्या चीज़, तो वह होगा चौथा नंबर। और चौथा नंबर पे जो होगा उसका नाम है कौन सा ठोस? एक ही तो बचा है, बता दो, धात्विक ठोस। कौन सा ठोस? तो धात्विक ठोस। कमेंट में लिखिए आप लोग ये सारी चीज़ें, ताकि आपको कंठस्थ होते चले, याद रहते चले। ठीक है, अगला नंबर, ये सारी चीज़ें हम मिटाएंगे, आपको स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट लें। और चौथा जो ठोस का बात किया जाएगा क्रिस्टलीय ठोस, उसका नाम है धात्विक ठोस। क्या चीज? तो धात्विक ठोस। चौथा नंबर पे लिख लेते हैं यहाँ पे धात्विक ठोस फोर नंबर पे आएगा। इंग्लिश बोला जाता है मेटोलिक सॉलिड, मेटोलिक सॉलिड, ठीक है। धात्विक ठोस की बात किया जाए, धात्विक ठोस होता ही क्या है, तो धातु के बारे में तो सभी लोगों ने जाना होगा और धातु के बारे में पढ़ा भी होगा, क्लास नाइन्थ में ही बताया जाता है धातु क्या होती है, अधातु क्या है, इनके बीच डिफरेंस क्या है। चलिए सबसे पहले धातु के ही बारे में जान लेते हैं। तो ऐसे तत्व जो इलेक्ट्रॉन का त्याग कर धनायन बनाते हैं, ऐसे ही तत्व को तो धातु बोला जाता है। कितना सिंपल है, इलेक्ट्रॉन का त्याग करके क्या बनाते हैं, धनायन बनाते हैं, उसे ही बोला जाता है धातु। जैसे कि आपके पास एम नाम का कोई तत्व है, इसने क्या किया कि एक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर दिया। जब एक इलेक्ट्रॉन का त्याग किया तो उतना ही वो क्या बनाएगा, धनायन बनाएगा। क्या बनाएगा, धनायन बनाएगा। तो इसका मतलब इसने क्या बनाया, धनायन बनाया, इसलिए ये क्या है, धातु है। क्या है, तो धातु है। अब हम बात करेंगे कि आपके पास इतना बड़ा एक धातु है, क्या है, धातु है। तो इसमें सभी, इसमें बहुत सारे धातु होंगे ना, इतना बड़ा है तो धातुओं की संख्या तो अधिक होगी। एक पदार्थ लिया जो कि धातु है, जैसे कि लोहा, तो बहुत अधिक संख्या होगी, और क्या होगा, उसमें बहुत अधिक इलेक्ट्रॉन का त्याग होगा, इलेक्ट्रॉन का त्याग होगा। इसका मतलब इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं। तब हम कह लेते हैं ये क्या है, इलेक्ट्रॉन का समुद्र है। क्या है, इलेक्ट्रॉन का समुद्र है। लेकिन ये धनायन बना रहा है, ये कहाँ पे जाएगा, यहीं पे तो रहेगा। ये जो धनायन बन रहा है ये भी तो यहीं पे रहेगा, जो धन जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन त्याग करके बनाया जा रहा है। इसका मतलब है कि धातुओं में इलेक्ट्रॉन के समुद्र में उनके धनायन वितरित रहते हैं। यही चीज़ हम यहाँ पे नोट करते हैं। धातुओं में इलेक्ट्रॉन के समुद्र में उनके धनायन वितरित रहते हैं, वितरित रहते हैं। ठीक है, ये तो इलेक्ट्रॉन का ही तो समुद्र है ये पूरा, क्योंकि अभी हमने बताया कि ये क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन त्याग कर रहे हैं। कहाँ रहेगा, यहीं पे रहेगा ना, कहीं जाने वाला तो है नहीं। तो इलेक्ट्रॉन का ये समुद्र है, लेकिन धनावेश भी उसमें है, तो क्या है, उसमें धनायन वितरित रहते हैं। क्या होते हैं, धनायन वितरित रहते हैं। और ये धातु में धनायन और इलेक्ट्रॉन के बीच जो बंधन होता है, ऐसे बंध को बोला जाता है धात्विक बंध। वही चीज लिखा जाएगा, इस प्रकार के इस प्रकार के बंध को धात्विक बंध कहते हैं। क्या कहते हैं? धात्विक बंध कहते हैं। बातें समझते चलना है। ऐसे बंध को धात्विक बंध कहा जाता है और इस प्रकार के ठोस को क्या कहेंगे? धात्विक ठोस कहेंगे। समझ में आया? इस प्रकार के ठोस को क्या कहा जाएगा? धात्विक ठोस कहा जाएगा। आगे हम बढ़ जाते हैं और जान लिया जाए इसकी विशेषता। विशेषता से पहले यदि किसी धातु पर कहीं से रिफ्लेक्शन लाइट आ रहा है, क्या चीज़ तो लाइट यहाँ से आया, ठीक है, क्या होगा? इस पर रिफ्लेक्शन होगा ना, परावर्तन होगा, परावर्तन होगा, जिस कारण से इसमें चमक उत्पन्न होता है। क्या उत्पन्न होता है? चमक। और ये चमक किस कारण? इसमें इलेक्ट्रॉन है, इसी कारण हो रहा है। किसके कारण हो रहा है? तो इलेक्ट्रॉन के कारण हो रहा है। वही चीज़ यहाँ पे हम अब नोट करने वाले हैं, इसकी ठोसों की विशेषताएं। विशेषताएं क्या होती हैं? तो सबसे पहली बात कि ठोस आघात वर्धनीय होते हैं और तन्य होते हैं। क्या होते हैं? पहला नंबर, ठोस आघात वर्धनीय होते हैं, वर्धनीय होते हैं, वह तन्य भी होते हैं, तन्य होते हैं। ठीक है, ठोस आघात वर्धनीय होते हैं वह तन्य होते हैं। आघात वर्धनीय का क्या मतलब? आपके पास ठोस है, इसको आप क्या करो तो हथौड़े से पीटो। क्या करो? लोहे के हथौड़े से इसको पीटो, क्या होगा? टूटेगा? टूटेगा नहीं, फैलेगा, चादर में फैल जाएगा। और फैलने का ही गुण क्या है? आघात वर्धनीय है। क्या है? आघात वर्धनीय है। कितने भी घात किया जाए टूट नहीं रहा है, फैल रहा है। इसी गुण को तो बोला जाता है आघात वर्धनीय। दूसरी बात कि इनमें इतनी क्षमता होती है, इतनी ये बंध मजबूत होते हैं, इनको खींचकर तार बनाया जा सकता है। क्या बनाया जा सकता है? तार बनाया जा सकता है। मतलब कि ये तन्य भी गुण प्रदर्शित करता है। दूसरी बात कि धातुओं में एक चमक होती है, विशेष चमक, जिसे बोला जाता है धात्विक चमक। और ये जो धात्विक चमक होती है उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, ये जो इलेक्ट्रॉन होगा इसमें मुक्त है, वो क्या है? स्थिर बैठा है, स्थिर नहीं बैठा, गतिशील है। क्या है? गतिशील है। तभी तो यहाँ से लाइट आया और रिफ्लेक्शन किया, यानी कि चमक उत्पन्न किया। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है इसमें गतिशील होता है और धातुओं में जो चमक होती है वह मुक्त इलेक्ट्रॉन के, मुक्त गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण होती है, मुक्त गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण होती है। वही चीज़ यहाँ पे लिखेंगे कि इनमें, इनमें धात्विक चमक होती है, इनमें धात्विक चमक होती है। क्या होती है? धात्विक चमक होती है, जो कि किसके कारण होती है? तो मुक्त गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण होती है, जो कि मुक्त गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण होती है। किसके कारण होती है? तो मुक्त गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण होती है। अब बात किया जाए अगली विशेषता की, तो अगली विशेषता क्या है? तो ये विद्युत और ऊष्मा के सुचालक होते हैं भाई। क्या? तो जो तीसरा जो विशेषता होगा कि ये विद्युत व ऊष्मा के सुचालक होते हैं। क्या होते हैं? सुचालक होते हैं। मतलब कि इसमें विद्युत प्रवाहित किया तो विद्युत जाएगा। जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी की वर्क होता है उसमें तो धातु ही होते हैं, जितने भी वायर बने होते हैं, जो भी विद्युत संबंधित कार्य होते हैं उसमें धातु की ज़्यादा उपयोगिता है, धातु का ज़्यादा वहाँ पे यूज किया जाता है। दूसरी बात कि ये ऊष्मा के सुचालक होते हैं। क्या मतलब? जैसे कि एल्यूमिनियम एक धातु है, एल्यूमिनियम की जो है पेन बनता है, कड़ाही बनता है, इस तरह से उसका हैंडल होता है। क्या होता है हैंडल? और इस पर प्लास्टिक का चीज़ लगा होता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है ताकि इसको यदि गर्म किया जाए तो ये जो ऊष्मा धीरे धीरे फैलते हुए यहाँ पर जाएगा और इसको पकड़ेंगे तो हाथ न जले। इस कारण से वहाँ पे कौन सा पदार्थ लगाया गया है? तो जो अचालक पदार्थ लगाया गया है। कैसा पदार्थ? तो कुचालक पदार्थ, जो कि यहाँ पे प्लास्टिक जो है कुचालक होता है। यदि ऐसा न किया जाए तो हाथ जलने की संभावना बनी रहती है। तो ये रहा यहाँ पे क्या चीज़, धात्विक ठोस के बारे में, धात्विक ठोस के बारे में। अब हम बात करेंगे उदाहरण। उदाहरण से पहले हम आपको थोड़ा सा रिवीजन कराएंगे पीछे। पिछले क्लास में आपने पढ़ा होगा आवर्त सारणी के बारे में। बना लेते हैं छोटी सी आवर्त सारणी, क्या जाता है, ठीक है, एक छोटी सी आवर्त सारणी बना लेते हैं जिसमें आपको बताया गया है कि ये जो आवर्त सारणी है इसमें चार ब्लॉक होते हैं। ये वाला जो दिख रहा है इसका नाम है एस ब्लॉक, ये जो बीच में दिख रहा है इसका नाम है डी ब्लॉक, और ये जो दिख रहा है इसका नाम है पी ब्लॉक, और ये यहाँ पे जो है इसका नाम है एफ ब्लॉक। कौन सा ब्लॉक? तो एफ ब्लॉक। एस ब्लॉक के सभी तत्व, एस ब्लॉक के सभी तत्व क्या होते हैं? धातु होते हैं। बोला जाए डी ब्लॉक का, तो डी ब्लॉक के सभी तत्व भी धातु होते हैं। डी ब्लॉक के सभी तत्व भी क्या होते हैं? धातु। बोला जाए एफ ब्लॉक, तो एफ ब्लॉक के भी सभी तत्व क्या होते हैं? धातु होते हैं। उसके बाद से पी ब्लॉक में चलते हैं तो यहाँ पे आपको सीढ़ी नुमा चीजें देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सीढ़ी के जो अंदर है, सीढ़ी के जो अंदर है जो तत्व, वो क्या है, उपधातु है, उपधातु है। और जो इसके लेफ्ट साइड में, सीढ़ी के जो लेफ्ट साइड में है वो क्या है, धातु है। और जो ये राइट साइड में दिख रहा है वो क्या है, तो अधातु है। आवर्त सारणी में ये परिचय आपको करवाया गया होगा, ठीक है, कहाँ पे कौन से तत्व विद्यमान है, तो आपको पता चल गया कि कहाँ कहाँ पे धातु है, कहाँ पे अधातु है, कहाँ पे उपधातु है। तो यहाँ पे देखा जा रहा है तो आवर्त सारणी के 80% से अधिक हिस्सा किससे घिरा, घिरा हुआ है, तो धातु से ही घिरा हुआ है, क्योंकि एस ब्लॉक के भी तत्व धातु है, डी ब्लॉक के भी तत्व धातु है और एफ ब्लॉक के भी तत्व धातु है। थोड़े से तत्व किसमें, पी ब्लॉक में है जो कि अधातु है। तो कहने का मतलब है कि अधिकांश आवर्त सारणी धातुओं से घिरी हुई है और उसमें जो भी तत्व होंगे सभी क्या है, धातु। वही तो है धातु के उदाहरण। उदाहरण में जैसे कि लोहा हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकिल हो गया, sodium, potassium, silver, gold, aluminium, बहुत सारे ऐसे तत्व हैं जिसको कि हम धातु कह सकते हैं। उदाहरण की बात किया जाए तो लोहा है, एल्यूमिनियम, सोडियम, उसके बाद से पोटेशियम, मैग्नीशियम, गोल्ड, सिल्वर, ठीक है, कोबाल्ट, निकिल, ये सभी क्या है, ये सभी जो है धातु ही तो है। तो यहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है ठोस अवस्था का पार्ट टू, पार्ट थ्री, ठोस अवस्था का पार्ट थ्री, जिसमें हम लोगों ने जाना क्रिस्टलीय ठोसों के बारे में। जो क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण हमने जाना तो दो आधार पर क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकृत किया गया। एक को क्या, तो उनके संघटक कणों के मध्य बंध के आधार पर, और दूसरा किसके बारे में, तो दूसरा ज्यामिति के आधार पर। तो संघटक कणों के मध्य बंध के आधार पर क्रिस्टलीय ठोस चार प्रकार के होते हैं, जिसमें चारों प्रकार के ठोसों के बारे में हमने वर्णन कर लिया। पहला क्या, तो आणविक ठोस यानी कि मॉलिक्यूलर सॉलिड, दूसरा आयनिक ठोस जो कि है क्या, आयनिक सॉलिड, इसके भी बारे में हमने कंप्लीट जानकारी दिया। इसके साथ ही साथ हम लोगों ने पढ़ा किसके बारे में, तो सहसंयोजी ठोस के बारे में, यानी कि इसी को नेटवर्क ठोस भी बोला जाता है, जैसे कि हीरा, ग्रेफाइट आदि का एग्जाम्पल लिया गया था। और उसके बाद से अंतिम जो था चौथा नंबर पे वो क्या है, धात्विक ठोस यानी कि मेटॉलिक सॉलिड। और मेटॉलिक सॉलिड के बारे में पूरा कंप्लीट जानकारी आपको दिया गया। इसका आपको स्क्रीनशॉट लेना है, अपने नोट्स में लिखना है, और उम्मीद है कि आप लोग ऐसा कर रहे हैं और ऐसा कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, हम लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है। और आप लोग ऐसा ही करिए और अपनी पढ़ाई को केमिस्ट्री में अपने आप को मजबूत बनाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ इसी चैप्टर से। तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहे Narayan Sir Classes के साथ।